अलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में कैसे हैं आप सब दोस्तो आज मैं जो आपके लिए प्लोड लेका हूं उसका साइज है 35 feet by 40 feet 35 feet इस प्लान का चोड़ाई है और 40 feet 40 feet इस प्लान का लंबाई है मतलब ये 35 feet by 40 feet का ये प्लोड है ये प्लान क्योंड दोस्तों ये जो लुट का जो मुख है वह उत्तर दिशा की तरफ है और इसके तीनों तरफ बाकी दूसरे लोभ की प्रोपरटि जमीन है तो इसी बात को धियान में रखते हुए ये प्लान मैंने डिजाइन किया है दोस्तों अगर आपका कोई कोई प्लोड है जिस बाहर में पर से हमार है और यह यहां पर जाने के लिए एक 4 फीट चौड़ा एक दरवाजा ड्जाइन की 6. तो पर जाते हैं तो यहां पर जो साइब चलिए एक विंदो डिजाइन चाल है वे हमारे घर spirit hen जाएगी दोस्तों तो अभी आ जाते हैं इसके नीचे से यहां पर हमारी स्टेयर केस है जो स्टेयर केस के नीचे से हमारी घर में एंटर ही होती है तो यहां से हमारी जो सेकेंड फ्लाइट है दूसरी फ्लाइट के नीचे से हम अपने घर के अंदर जाएंगे तो यहां पर ज मिल यहां पर चोड़ा है और इसका जो ट्रेड है जिसके हम अपना पय रखते हैं और जो शेब दूस्त को अब ही आते हैं यहां पर मिल एंडिकमिट 3 इंचका मिलता है और इसके आगे मैंने यहां पर 2 feet का और भी एक slab design कर रखा है जिससे हमको यहां पर almost 5 feet का जगह मिलेगा जिससे हम अपने midlanding के बहुत असानी से turn कर सकते हैं दोस्तों तो यहां पर एक अच्छा elevation भी आएगा क्योंकि यहां पर हमारी midlanding के slab आ रही है तो अभी आगए आते हैं आप ieursयां से अप pre-shop क्योंकि दिखाया है यहां से यहां से अब लिग सिख्थ सिख्थाय पना है कि हमने अपने अन् फ्लेट्पॉर्म के अगया बीट्फॉर्स अर्पॉर्म से हम अपने फेर के अन्दर जांगे तो यहां पर यहां पर यहां बबबू होगी जो भी स्मेल होगी वह इससे बाहर की तरफ चली जाएगी दोस्तों। तो अभी आ जाते हैं आगे यहां पर अपने प्लेटफॉर्म से ही हम अपने गेस्ट रूम में आए यह हमारा गेस्ट रूम अपनी ट्रॉइंग रूम है हम जैसे भी चाहें तो इसका इस्तमाल कर सकते हैं और उसका जो साइज है जो चोड़ाई है 10 फित इंड फीट है तो इसका जो सींच पर 13 फीट 6 फीटfeit काफी बड़ा है और इसको हम चाहीं तो एक ड्रोइंग रूम भी उसका सकते हैं दोस्तों तो इसमें जाने के लिए बाहर से यहां पर एक 9 feet का MS का channel gate design किया है लोहे वाला channel gate जो कि उपन होगा तो हमारी car parking वाले एडिया में जाएगी तो इसका जो साइज है वो 13 feet 4 inch इसका लंबाई है और 9 feet 6 inch 9 feet 6 inch इसका चोड़ाई है car parking area का जिसमें हमारी बहुत आसानी से पर्क हो जाएगी दोस्टो अभी आ जाते हैं यहां से यहां पर डर टेयन कीया है कशने पुक्री दी तरफ से वाला है यह मूफ़ें की दरफ से हहां ओर दोर आगंगे यह dining hall है, dining public living room है, क्योंकि यह काफ़ी बड़ा है, तो इसको हम as a living room भी यूज कर सकते हैं, दोस्तों, तो इसका जो size है, 18 feet 1 inch, इसका जो लंबाई है, और इसका जो चोड़ाई है, 9 feet 8 inch, 9 feet 8 inch इसका चोड़ाई है, तो यहाँ पर एक table place किया हुआ है, जिसको 5-6 person एक साथ बै kitchen design के है, जो open kitchen है, तो इसमें जाने के लिए 4 feet का यहाँ पर एक place shoulder खाया, जिससे हम अपने kitchen के इंदर जाएंगे, तो इसका जो size है, 9 feet 8 inch, इसका लंबाई है, लेंथ है, और इसका जो चोड़ाई है, चोड़ाई इसका है, दोस्तों, मैं चोड़ाई, इसको मैं आबे बतात हैं, यहाँ से अपने kitchen से, अपने, यहाँ वे dining area में, और dining area के just side में ही, यहाँ पर common toilet and bathroom डिराइन किया है, ताकि हम यहाँ से हम असानी से इसको access कर सकते हैं, तो इसका जो size 6 feet, इसका जो लंबाई है, sorry, इसका चोड़ाई है, और 6 feet 7 inch, इसका लंबाई है, तो common toilet and bathroom में इसमे जा सकते हैं, तो इसके लिए ventilation जो है, 2 feet by 2 feet के आपे ventilation design के है, जो कि हमारे car parking वाले area के तरफ open होता है, तो जो भी हमारे बद्बू होगी, वो हमारे इधर से car parking areas होते होते हैं, बाहर के तरफ जाएगी जोखता है, इसका जो चोड़ाई है, 3 feet 3 inch है, उसका जो लंबाई है, 6 feet 7 inch है, सेमी इसका लंबाई है, तो इसको हम पूजा रूम ये open है, यहां पर कोई door, कोई दरवाजा नहीं design के है, जैसा कि हम अपने पूजा रूम में generally रखते हैं, तो यहां पर हम इस area को हम पूजा रूम के तरफ पर इसमाल करेंगे, तो अभी आ जाते हैं, यहां पर, यह हम अपने master bedroom 2 में जाएंगे, तो यहां पर इसका जो size है, इसका जो लंबाई है, वो है 15 feet इसका लंबाई है दूसकों, जो master bedroom 2 का जो लंबाई है, 15 feet लंबा है ये, और चोड़ा जो है, इसका 10 feet है, जो इसका चोड़ाई है, वो 10 feet है, तो इसके लिए यहां प एक ODS भी आप हमारे master bedroom के अंदर जो है, प्राक्रिति जो रोसनी है, शूरी के रोसनी वो हमारे master bedroom 2 में आएगे दोसकों, तो अभी आ जाते हैं फिर अपने master bedroom 1 में, इसका जाने के लिए यहां पर फिर हम अपने living room से ही जा सकते हैं, dining area से ही जा सकते हैं, तो dining hall से है जो साइज है, वो 3 feet च इसका लेंद्ध है लंबाई है तो यह माश्टर बेट्रोंग वन है जो कि सेंटर में है तो अभी इसमें जाने के लिए आप एक टू फिट सिक्सिंग का आप एक डोर डिजाइन किया जिससे हम अपने ओटीएस में इधर की दर्फ जा सकते हैं कुछ ग्रीन लगाना चाहें य इसके ऊपर छत नहीं आएगी यहां पर हमारा यह उपन रहेगा जिससे हमारी जो नेक्रल लाइट है और फ्रेस एयर है जो कि हमारे रूम्स के अंदर आएंगी दोस्तों यहां पर एक विंडो डिजाइं के मास्टर बेट्रूम के लिए जिसका साइज या फोर फिट बाई जाने के लिए हाँ पर फिट चोड़ा है आप एक डूर डिजाइन के है जिससे हम अपने बेटरूम में जाएंगे दोस्तों तो इसका जो साइज है पंदरे फिट इसका लंबाई है और दस फिट इसका चोड़ाई है 15 वाई 10 वीट का यह कॉमन बेटरूम है और इस वाली दोस्तों आपसे करना था कि अभी तक आपने मारे चनल सब्सक्राइब कर लिए और अगर आपकोई भी कमेंट हो कोई भी क्वैरी हो तो मुझे कमेंट में बताएं दोस्तों अभी बात करते हैं वाल साइजस की और कॉलम पोजिशन की तो यह हमारे घर की जो बाहर बाहर की अब कि दिवारे हैं जो आपकी देवह रहें 250 यह 9 इंच की दिज然 की नौँ इंच की इसमें मैंने डिवारे अपकी तो अभी फिटार सजिए फायसाइरृ और दोस्तों भी क्वाल है चाहिसjust की बात कर लेते हैं तो हमारे लास्ट वाल है यह अब र Εड़ कलर लालन हो जो आप देख रहे हैं अलारंग में इसका जो साइज है यहां हमारे कोलम्स है जिनको हम किलब भी बहुंत हैं साइज है 9 इंच वाले कोलम्स है जिनका साइज है 9 इंच वाइ 12 इंच यह 9 इंच भाई 12 इंच के यहां पर कॉलम डिजाइन करने पड़े हैं क्योंकि यह center of the building है center of the house है मन आपे कॉलम five इंच के आपर यहांपर इंच की है और sont आने सत Actually 1.5 इंच के फसक्राइब इस प्लाइन से रिलेटिड अगर आपका कुछभि क्वेरी है तो मुझे कमेंड में बताइए और तो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दूस्तों में लेक्स वीडियो में तब तक अपना ख्यार लखनें बाई बाई टेक क्यार थैंक्यू जाए